हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस video में हम पढ़ने वाले हैं class 12 english का Vistas बुक से sixth chapter Memories of Childhood। ठीक है, इसके राइटर है Zitkala-Sa एंड Bama। अब आप सोच रहे होंगे कि एक ही स्टोरी के क्या दो राइटर होंगे क्या, तो ऐसा नहीं है। इस चैप्टर में हमें दो स्टोरीज पढ़ने हैं। सबसे पहला है The Cutting of My Long Hair, इसके राइटर है Zitkala-Sa। और जो दूसरा स्टोरी है We Too Are Human Beings, ठीक है, इसके राइटर है Bama। चलिए स्टोरी को डिटेल में पढ़ने से पहले एक बार ब्रीफ इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। और ये समझना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये जब पढ़ेंगे तो जो हमारा पहला स्टोरी है ना, The Cutting of My Long Hair, इसको समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगा। दूसरा वाला स्टोरी तो ईजी है, इसको समझना थोड़ा ट्रिकी चीज़ है। ठीक है, चलिए आराम आराम से पढ़ते हैं। लिखा है, अ, ये जो पूरा यूनिट है, जो चैप्टर है, ये ऑटोबायोग्राफिकल एपिसोड्स है। हमारी जो दोनों ऑथर हैं, ये दोनों ऑथर मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी को बिलोंग करती हैं। मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी ऐसा मतलब ऐसा कम्युनिटी होता है जिसके साथ कोई भेदभाव किया जाए। इसको हम यहाँ पे लिख रखे हैं, देखिए मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी का मतलब होता है ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल जिनको सोसाइटी में फुल पार्टिसिपेशन नहीं मिल पाता है। सोसाइटी में जैसे बाकी लोग जो जैसे काम कर रहे हैं, जैसे लाइफ जी रहे हैं, वैसा लाइफ ये लोग नहीं जी पाते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि इनको इन सब रीजन से इनके साथ भेदभाव किया जाता है। क्या तो इनके रेस की वजह से भेदभाव किया जाए। रेस का मतलब होता है आपका फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक, जैसे कि आपका स्किन कलर, आप गोरे हैं कि काले हैं, आपका हेयर टेक्सचर, इन सब के बेसिस पे अगर आपके साथ भेदभाव किया जा रहा है तो उसको बोलते हैं रेशियल डिस्क्रिमिनेशन। ठीक है, या फिर ये भेदभाव एथनिसिटी के बेसिस पर भी हो सकता है। एथनिसिटी मतलब कल्चर, आप कैसा लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है, आपका कस्टम कैसा है, उसके बेसिस पे अगर आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो एथनिसिटी के बेसिस पे वो हो रहा होता है। ठीक है, या फिर रिलीजन के बेसिस पे आपके साथ भेदभाव किया जा सकता है, जेंडर के बेसिस पे किया जा सकता है भेदभाव, सेक्स, जेंडर सेक्स तो एक ही हो गया। और फिर इकोनॉमिक स्टेटस, आप अमीर हैं या फिर गरीब हैं, उसके बेसिस पे अगर आपके साथ भेदभाव किया जा रहा है सोसाइटी में और बाकी लोग जैसा लाइफ जी रहे हैं वैसा लाइफ आप नहीं जी पा रहे हैं, आपको नहीं जीने दिया जा रहा है, तो बोला जाएगा कि आप मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं। बात अगर नहीं समझ रहे हैं तो आप सोच रहे होंगे कि सोच रहे होंगे कि ये फुल पार्टिसिपेशन नहीं मिलने का मतलब क्या है, क्या कमी आ जाएगा हम लोग को। तो ये कमी आपका एजुकेशन में हो सकता है। हो सकता है कि समाज के जो मेन स्ट्रीम कल्चर है, जो बाकी नॉर्मल लोग हैं, वो लोग जैसा एजुकेशन ले रहे हैं, उनके बच्चे जैसा एजुकेशन ले रहे हैं, वैसा एजुकेशन आपको ना मिल पाए जब आप मार्जिनलाइज कम्युनिटी को बिलोंग करेंगे तो। ठीक है, हो सकता है उनके जैसा काम आप ना कर पाए, उनके जैसा घर ना बना पाए, पानी आपको नहीं दिया जाए, हेल्थ केयर फैसिलिटी नहीं दिया जाए। ठीक है, तो ये सब डिसएडवांटेज फेस करना पड़ता है किसी भी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी को। बातें गहराई समझे।
तो हमारी जो दोनों राइटर है ना, Zitkala-Sa और Bama, ये दोनों मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी को बिलोंग करती है और ये लोग आ, अपने ऑटोबायोग्राफी में याद करते हैं, लुक बैक मतलब रिकॉल करते हैं अपने चाइल्डहुड को और बताते हैं कि कैसे इनका रिलेशनशिप रहा था with the main stream culture, जो डोमिनेंट ग्रुप थे सोसाइटी में उनके साथ इनका रिलेशनशिप कैसा था वो अपने ऑटोग्राफी में वो बताते हैं, ठीक है। पहला जो स्टोरी है The Cutting of My Long Hair, उसको लिखा है एक अमेरिकन इंडियन वुमेन ने। तो हमारी जो Zitkala-Sa है वो एक अमेरिकन इंडियन वुमेन है। अमेरिकन इंडियन वुमेन बोलने का मतलब क्या है? आ, इसका मतलब होता है नेटिव अमेरिकन, मतलब वो अमेरिकन जो पहले से अमेरिका में राज कर रहे हैं, मतलब रहते आए हैं, ठीक है। ये मेनली जो काले लोग हैं वो उन लोग को बोला जाता है काले Americans, native American, native Indian women है, ठीक है, Zitkala-Sa। इनका जन्म हुआ था लेट नाइनटीन सेंचुरी में, तो ये तो याद नहीं रखना पड़ेगा आपको। और जो दूसरा स्टोरी है We Too Are Human Beings, इसको लिखा है कंटेम्प्रेरी, मतलब इन्हीं के टाइम के ये ऑथर है, मतलब Zitkala-Sa जिस पीरियड में मतलब जिंदा रही थी उसी टाइम की ये भी ऑथर है Bama भी, ठीक है। तो ये जो हमारी ऑथर है Bama, ये एक तमिल दलित राइटर है, ये इंडियन है, ठीक है। यहाँ पे जो ये आप देख रहे थे ये इंडियन वर्ड, यहाँ पे इंडिया से लेना नहीं था इनका, ये अमेरिकन ही है। इंडियन बोलने का मतलब है ये नेटिव अमेरिकन है, पहले से अमेरिका अमेरिका में रह रहे हैं, ये लोग काले लोग हैं, ठीक है। और जो ये दूसरी हमारी ऑथर है Bama, ये हमारी तमिलनाडु के तमिल दलित राइटर है, ठीक है। कॉन्टेम्प्रेरी वर्ड का मतलब समझ गए, सेम टाइम को बिलोंग करते थे ये भी और ये भी। चलिए अब थोड़ा इनके बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे Zitkala-Sa के बारे में, क्योंकि इससे हमें उस स्टोरी को समझना थोड़ा ईजी हो जाएगा। गर्ट्रूड सिमंस बोनिन, अब ये किसका नाम आ गया? तो ये जो Zitkala-Sa है ना, ये है पेन नेम, असली नाम तो इनका क्या है, ये है गर्ट्रूड सिमंस बोनिन। तो कई बार ऑथर को अपना रियल नेम मतलब जाहिर करने में अच्छा नहीं लगता है, तो वो लोग एक स्यूडोनिम, नकली नाम रख लेते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने अपना नकली नाम Zitkala-Sa रख लिया है, ठीक है। तो आप घबराइए नहीं, आपको ये नहीं याद रखना है, आपको ये याद रखना है Zitkala-Sa, ठीक है। तो ये जो हमारी Zitkala-Sa थी, जो कि एक अमेरिकन इंडियन वुमेन मतलब नेटिव अमेरिकन थी, ये काफ़ी टैलेंटेड और एजुकेटेड थी, ठीक है। इन्होंने उस समय में स्ट्रगल किया था जब नेटिव अमेरिकन कल्चर और वुमेन के साथ काफ़ी ज़्यादा भेदभाव, प्रीजुडिस किया जाता था, समझ रहे। उस समय में इन्होंने आवाज़ उठाया था और ये काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड भी थी, पढ़ी लिखी भी थी। As a writer she adopted the pen name Zitkala-Sa, समझ गई ये। और इन्होंने 1900 से शुरुआत कर दिया आर्टिकल्स लिखना, जिसमें वो क्रिटिसाइज़ करती थी कार्लाइल इंडियन स्कूल को। अब ये स्कूल का जिक्र यहाँ पे बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अभी जो स्टोरी पढ़ने वाले हैं हम लोग, The Cutting of My Long Hair, उसमें क्या होता है कि जो हमारी ऑथर है Zitkala-Sa, उनका पहला दिन होता है इसी स्कूल में, कार्लाइल इंडियन स्कूल। तो पहला दिन उनके साथ क्या क्या गुजरता है वो उस पूरा स्टोरी में बताया गया है, ठीक है। ये कार्लाइल इंडियन स्कूल का खास बात क्या है, तो अभी हम आपको बताएं कि अमेरिका में दो कम्युनिटी है, एक को बोल सकते हैं ब्लैक वाले लोग और एक में बोल सकते हैं वाइट वाले लोग, वाइट अमेरिकन्स, ब्लैक अमेरिकन्स। तो ब्लैक अमेरिकन्स में मेनली आते हैं नेटिव अमेरिकन। तो हमारी जो Zitkala-Sa है ये एक ब्लैक अमेरिकन है, ठीक है। तो हुआ क्या था कि ये स्कूल खोला ही गया था इसलिए कलाई, इसका प्रोनाउंसिएशन देखिएगा, हाँ, C A R L I S L E. बहुत लोग इसको कार्लिसली प्रोनाउंस करेंगे लेकिन वो गलत है। अभी हम गूगल सर्च किए थे तो मुझे भी पता चला इसका प्रोनाउंसिएशन होगा कलाइल, ठीक है। कलाइल इंडियन स्कूल ये खुला ही गया था इसलिए क्योंकि जो जितने भी ब्लैक अमेरिकन्स थे ना, इनको वाइट अमेरिकन्स का कल्चर सिखाना, इनको इनके तरह तौर तरीका सिखाना, इनके तरह रहना सिखाना, ठीक है, इनको इस, इसमें कन्वर्ट किया जा रहा था, समझे कि नहीं। इस स्कूल में यही चीज़ सिखाया जा रहा था, समझे। मतलब ये स्कूल खोला गया था इसलिए ताकि ब्लैक लोग इनके साथ घुल मिल पाए वाइट वाले लोग का साथ, ठीक है। तो यहाँ पे देख, देख सकते हैं कि ये जो ब्लैक वाले लोग हैं इनके साथ भेदभाव किया जा रहा है, इनको ज़बरदस्ती अपना कल्चर छोड़ के दूसरे का कल्चर अपनाना पड़ रहा है। ऐसा क्यों नहीं हो सकता है कि ये लोग अपना कल्चर जिए और ये लोग अपना कल्चर जिए, ऐसा भी तो हो सकता था, लेकिन ज़बरदस्ती इनको इसमें कन्वर्ट किया जा रहा है, इनका तौर तरीका सिखाया जा रहा है, इनके तरह कपड़ा पहनो, इनके तरह बाल कटाओ, इनके तरह रहो, ठीक है। ऐसा चीज़ ये स्कूल में सिखाया जा रहा था। और ये स्कूल जो है कलाइल इंडियन स्कूल, ये 1879 में खुला था, 1918 में इसको बंद कर दिया गया क्योंकि ये स्कूल में काफ़ी बैडली ट्रीट किया जाता था इन ब्लैक लोगों को। अब ब्लैक वर्ड हम इस्तेमाल नहीं करेंगे इस स्टोरी में, हर जगह नेटिव अमेरिकन वर्ड इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, आप समझ जाइएगा। तो ये कलाइल इंडियन स्कूल में नेटिव अमेरिकन को काफ़ी बैडली ट्रीट किया जाता था और काफ़ी सारा कंट्रोवर्सी है भी है इस स्कूल को लेके, कई सारे बच्चों का इसमें मौत भी हो जाता है, ठीक है। और आज भी जो लोग जिंदा भी है वो लोग अपने जब बचपन को याद करते हैं इस स्कूल में, तो आज भी वो इस सदमे से बाहर नहीं निकल पाए कि इतना बुरी तरीके से उनको इस स्कूल में ट्रीट किया गया था, ठीक है। इसलिए इस स्कूल को 1918 में बंद कर दिया गया, समझे यहाँ तक। चलिए, तो Zitkala, Zitkala-Sa भी एक स्टूडेंट रही है इस स्कूल की, तो उनका इस स्कूल में पहला दिन कैसा रहा वही इस स्टोरी में हमें पढ़ना था, ठीक है। Her works criticised dogma and her life as a Native American woman was dedicated against the evils of oppression. इन्होंने जितना भी लिखा लिटरेचर, ठीक है, उसमें उन्होंने जो डॉगमा, जो सेट ऑफ बिलीफ्स है सोसाइटी में, उसको क्रिटिसाइज़ किया और जो नेटिव अमेरिकन वुमेन, उनका जो लाइफ रहा है as a Native American woman, वो इसी ऑपरेशन के खिलाफ रहा है, ठीक है। बस, तो ये हमने पढ़ लिया Zitkala-Sa के बारे में। अब थोड़ा सा पढ़ते हैं Bama के बारे में, जो कि क्या है, एक तमिल दलित राइटर है, ठीक है। देखिए, तो Bama भी एक पेन नेम है तमिल दलित वुमेन का। इनका रियल नेम यहाँ पे नहीं खुलासा किया गया है, इनका रियल नेम यहाँ पे बता दिया गया था, ये था, ठीक है।
Woman from a Roman Catholic family. तो ये क्रिश्चियन थी, ठीक है। उन्होंने कई, उन्होंने मेन तीन बुक लिखी है। एक था उनका ऑटोबायोग्राफी खुद का, एक जिसका नाम है कारो कारुकू। फिर एक उन्होंने नोवेल लिखा संगति, और एक कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज किसु बुकरन, ठीक है, ऐसा कुछ है। तो इतना सब आपको याद नहीं रखना है, बस इतना याद रखना है पहला वाला, ठीक है। तो इनका जो दूसरा स्टोरी है We Too Are Human Beings, वो एक छोटा सा एक्सर्प्ट है इनके ऑटोबायोग्राफी से जिसका नाम था कारुकू। तो ये एक्सर्प्ट याद रखिएगा, आपको हम इंडिगो चैप्टर में भी बताए थे, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है, ठीक है। आपसे एग्जाम में पूछ लेंगे कि ये जो स्टोरी है We Too Are Human Beings ये क्या है कुरुकू का, तो कुरुकू का ये एक एक्सर्प्ट है, छोटा सा पार्ट निकाल के दिया गया है, समझ रहे। बस इतना ही यहाँ से आपको पता होना चाहिए। चलिए ये हो गया इंट्रोडक्शन, काफ़ी लंबा हो गया। अब स्टार्ट करते हैं मेन स्टोरी को, The Cutting of My Long Hair, written by Zitkala-Sa. तो देखिए पहला दिन रहा है, the first day in the land of apples was a bitter cold one. पहला दिन इनका था उस स्कूल में, और वो जो स्कूल था ना कलाइल इंडियन स्कूल, वो स्कूल कलाइल प्लेस में लोकेटेड था जो कि है पेंसिल्वेनिया में, ठीक है। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एप्पल्स ग्रो किया जाता है, इसलिए यहाँ पे लिखा गया है लैंड ऑफ एप्पल्स। ये पेन पेंसिल्वेनिया को लैंड ऑफ एप्पल्स कहा गया है, ठीक है। अब इस वर्ड, इस फ्रेज में एक आयरनी भी है। लैंड ऑफ एप्पल्स को हम यहाँ पे गार्डन ऑफ ईडन से भी कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। जो गार्डन ऑफ ईडन था वो मतलब काफ़ी एक अच्छा प्लेस वो माना जाता है, आइडियल प्लेस माना जाता है, जहाँ पे किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाता है, ठीक है, क्रिश्चियन माइथोलॉजी में। तो लेकिन ये जो स्कूल है कलाइल इंडियन स्कूल, वो इसी लैंड ऑफ एप्पल्स में है जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भेदभाव किया जा रहा है इस नेटिव अमेरिकन्स के साथ, समझ रहे हैं कि नहीं। यहाँ पे नेटिव अमेरिकन्स को, नेटिव अमेरिकन चिल्ड्रन को स्ट्राइप्ड ऑफ, मतलब छीन लिया जाता है उनसे उनका कल्चर और आइडेंटिटी। इस नेटिव अमेरिकन को कन्वर्ट किया जा रहा है वाइट अमेरिकन कल्चर में, समझ रहे। इसलिए इस लैंड ऑफ एप्पल्स में क्या है, आयरनी है, क्योंकि एक तरफ तो ये एक अच्छा मैसेज देता है, लैंड ऑफ एप्पल्स एक अच्छा चीज़ माना जाता है जहाँ पे कोई इस तरह का भेदभाव नहीं, हर जगह इक्वलिटी हो, जस्टिस हो, ठीक है, आइडियल प्लेस माना जाता है। लेकिन इसी आइडियल प्लेस में एक ऐसा स्कूल खुला हुआ है जिसमें हमारी Zitkala-Sa पढ़ने गई है और यहाँ पे इनको उनका कल्चर और आइडेंटिटी छीना जा रहा है, एक अन्याय इन अन्याय हो रहा है इनके साथ, ठीक है। तो पहला दिन जो रहा उनका इस स्कूल में वो काफ़ी ठंड भरा दिन रहा, ठीक है, बिटर कोल्ड वन, विंटर का समय था। For the snow still covered the ground, और ग्राउंड में स्नो बिखरा हुआ था और जो ट्रीज थे उनके पत्ते झड़ गए थे, वो बेर दिख रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे सीनरी डिस्क्राइब किया गया है। अब इसके बाद जो है यहाँ से लेके यहाँ तक जो नॉइज़ है उस, उसको डिस्क्राइब किया जाएगा, नॉइज़ या फिर साउंड बोल लीजिए, ठीक है।
देखिए क्या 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 चीज़ का साउंड आ रहा था वहाँ पे। A large bell rang for the breakfast, नाश्ते के लिए एक बहुत ही बड़ा घंटी बजा, ठीक है। Its loud metallic voice crashing through the belfry over overhead and into our sensitive ears. वो इतना ज़्यादा लाउड मेटलिक साउंड था कि वो मानो क्रैश करते हुए आया बेल फ्राई। बेल फ्राई एक ऐसा कमरा होता है, ठीक है, जिसमें बेल लगा होता है, ठीक है। तो उस बेल फ्राई को चीरते हुए वो आवाज़ जो है वो हमारे सेंसिटिव कानों तक, कानों को यहाँ पे सेंसिटिव कहा गया है क्योंकि ये जो नेटिव अमेरिकन्स होते हैं ना, इनको इतना तेज़ आवाज़ सुनने का आदत नहीं होता है। तो इतना तेज़ आवाज़ उनके कानों में आया और उनको मतलब नुकसान पहुंचाया। तो ये जो ब्रेकफास्ट का आवाज़ था वो आया, ठीक है, ये पहला साउंड हुआ। दूसरा साउंड आया, the annoying clatter of shoes on bare floors gave us no peace. ये जो नेटिव अमेरिकन्स थे, ये लोग को देखिए, जो वाइट अमेरिकन्स होते हैं ना, ये लोग क्या करते हैं, ऐसे शूज़ पहनते हैं, ऐसे शूज़ पहनते हैं जिनका जो सोल्स होता है, सोल समझते हैं, नीचे का जो वो लेयर होता है सोल, वो काफ़ी हार्ड होता है। हम लोग भी स्कूल जाते वक्त यही इसी टाइप के जूते पहनते थे, काले वाले जूते। जब हम फ्लोर पर चलते हैं तो टक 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 आवाज़ आता है, है कि नहीं। लेकिन ये जो नेटिव अमेरिकन्स थे उन लोग को ऐसा जूता पहनने का आदत नहीं था, ठीक है। लेकिन चूंकि ये स्कूल कलाइल इंडियन स्कूल में बच्चों को वाइट अमेरिकन का कल्चर सिखाया जा रहा है, इसलिए ये लोग ऐसे ही जो हार्ड शूज़ थे, वो हार्ड सोल्ड शूज़ जो थे वो पहन के आए हुए थे। जब वो लोग फ्लोर पे चल रहे थे तो क्लैटरिंग का आवाज़ आता था, ठीक है। तो ये आवाज़ से भी हमारी जो ऑथर है Zitkala-Sa, इनको कोई शांति नहीं मिल रहा था, काफ़ी ज़्यादा ये डिस्टर्ब फील कर रही थी। क्योंकि ये इनका पहला दिन था तो ये इन सब के, इन सबको लेकर फेमिलियर नहीं थी, ठीक है। फिर the constant clash of harsh noises with an undercurrent of many voices murmuring an unknown tongue made a bedlam within which I was securely tied. तो हर जगह से हार्श नॉइजेज आ रहा था, ठीक है, बहुत ही बुरा बुरा आवाज़ आ रहा था। और नीचे में, नीचे के माले में, बिल्डिंग तो फ्लोर में था, ठीक है, कई सारे फ्लोर थे वहाँ पे, नीचे के माले से एक आवाज़ आ रहा था, कई सारे वॉइसेस आ रहे थे बच्चों के पढ़ने के, ठीक है, मर्मरिंग एंड अननोन टंग। देखिए स्कूल का नाम क्या है, कलाइल इंडियन स्कूल, ठीक है। इसमें नेटिव अमेरिकन्स को वाइट अमेरिकन के कल्चर में कन्वर्ट करने का कोशिश किया जा रहा है, मतलब इनको इनका तौर तरीका सिखाया जा रहा है, है कि नहीं। ये वाइट अमेरिकन का मेन लैंग्वेज जो है वो English है, है कि नहीं। और ये नेटिव अमेरिकन का जो भी लैंग्वेज रहा होगा तो इनको English में ही पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो वो यहाँ पे लिखा है कि एन अननोन टंग, ये जो लैंग्वेज है English, ये हमारी ऑथर के लिए, Zitkala-Sa के लिए एक अननोन लैंग्वेज है, समझ रहे हैं। तो ऐसे अननोन लैंग्वेज में कई सारे मतलब मर्मरिंग के वॉइस आ रहे थे, तो वो, वो एक साउंड यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। मेड अ बेडलैम, बेडलैम का मतलब होता है a place with lots of noise and confusion. इसको, इस वर्ड का मीनिंग याद कर लीजिए, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है।
तो इतना ज़्यादा नॉइज़ का वजह से एक बेडलैम क्रिएट हो गया था, एक कन्फ्यूजन का माहौल क्रिएट हो गया था, जिसमें आई वॉज सिक्योरली टाइट, जिसमें हमारी जो ऑथर है Zitkala-Sa वो फंस के रह गई थी, वो यहाँ से निकल नहीं पा रही थी। Although my spirit tore itself in struggling for its lost freedom, all was useless. उनकी जो आत्मा थी वो एकदम मतलब टोर इटसेल्फ, मतलब मर गई हो, ठीक है, वो स्ट्रगल कर रही तो कर रही थी वो पुराने वाले फ्रीडम के लिए, उनको अपने घर जाना है, उनके अपने कल्चर के हिसाब से रहना है, लेकिन ये सारा एफर्ट, आत्मा का भी सारा एफर्ट बेकार रहा, उनको यहाँ से आज़ादी नहीं मिल रहा था। समझे कि नहीं यहाँ तक पहला पैरा? चलिए अब आगे देखते हैं। तभी क्या होता है, अ पेल फेस वुमेन, देखिए एक वाइट अमेरिकन को कैसे यहाँ पे ऑथर हमारी दर्शाती है, वो बोलती है कि वो ऑथर जो, वो वुमेन जो थी, एक वुमेन आती है जो कि काफ़ी पेल फेस थी। पेल फेस एक डेरोगेटरी टर्म है। डेरोगेटरी का मतलब होता है किसी भी इंसान को जब आप नीचा दिखाना चाहते हैं ना, तो आप उसके लिए डेरोगेटरी वर्ड्स या फिर टर्म्स यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे वो चाहती तो एक वाइट या फिर वाइट वुमेन लिख सकती थी, लेकिन वो यहाँ पे पेल फेस बोलती है, ठीक है। जब भी हम किसी मतलब गोरे इंसान को पेल फेस बोलते हैं तो वो उसके लिए एक टाइप का गाली होता है, ठीक है। पेल फेस मतलब वाइट वुमेन थी, वाइट जिसका फेस वाइट हो। अब पेल फेस वुमेन आती है विथ वाइट हेयर, उनका चेहरा तो सादा था ही, बाल भी सफ़ेद थे। केम अप आफ्टर अस, वो हमारे पीछे पीछे आती है। We were placed in line of girls who were marching into the dining room. हमें गर्ल्स के बाकी लड़कियों के साथ एक लाइन में डाल दिया गया और ये बाकी लड़कियां कहाँ जा रही थी, मार्च करते हुए चलते हुए जा रही थी डाइनिंग रूम में, क्योंकि अभी ब्रेकफास्ट घंटी बजा है, ब्रेकफास्ट होगा, ठीक है। दीज वर इंडियन गर्ल्स, ये सभी लड़कियां जो थी वही नेटिव अमेरिकन थे, काले वाले, ठीक है। इन स्टीप शूज़, ये सभी लड़कियां जो थी स्टीप शूज़, जो वो हार्ड सोल्ड शूज़ होता है वो पहनी हुई थी। जब ये लोग फ्लोर पर चलेंगे तो टक टक का आवाज़ होगा, ठीक है। लेकिन चूंकि हमारी जो ऑथर है Zitkala-Sa, ये इनका पहला दिन था तो ये आज स्टीप शूज़ पहन के नहीं आई हुई थी, ठीक है, सॉफ्ट शूज़ पहन के आई हुई थी। तो बाकी लड़कियां जो, इनका फीचर नोट कीजिए, हाँ, बाकी लड़कियां स्टीप शूज़ पहनी हुई थी एंड क्लोजली क्लिंगिंग ड्रेस, ऐसे कपड़े पहने हुए थे जो काफ़ी सटे हुए हो, स्किन से सटे हुए, ठीक है, जैसे कि वाइट अमेरिकन्स पहनते हैं वैसे कपड़े इनको पहना दिया गया था। लेकिन ये तौर तरीका नेटिव अमेरिकन्स का नहीं था, समझे। जो छोटी लड़कियां थी बॉर्न स्लीव्ड एप्रन्स, उन्हें स्लीव्ड एप्रन, एप्रन समझते हैं आगे की तरफ लगा दिया जाता है ताकि वो जब खाना खाए तो कपड़े ख़राब ना हो, एप्रन पे गिरे बाद में एप्रन को साफ़ कर दिया जाएगा, ठीक है। तो छोटी लड़कियों को बाही वाले एप्रन्स पहना दिया गया था। And shingled hair, shingled hair ये वर्ड समझिए, इसका जिक्र आगे भी आपको मिलेगा। सिंगल्ड हेयर का मतलब होता है शॉर्ट हेयर, मतलब शॉर्ट, देखिए शॉर्ट और सिंगल में डिफरेंस होता है।
शॉर्ट हेयर जब भी हम बोलते हैं तो शोल्डर से ऊपर तक, ठीक है, अगर आपका हेयर का साइज शोल्डर से ऊपर तक है, शोल्डर से ऊपर है तो उसको शॉर्ट हेयर बोलेंगे। और सिंगल हेयर मतलब काफ़ी छोटे छोटे बाल, स्किन के एकदम करीब तक, उसको सिंगल हेयर बोलते हैं, ठीक है। मतलब टकला होने से थोड़ा सा ज़्यादा बाल, उसको सिंगल हेयर बोलेंगे। और शॉर्ट हेयर तो आप कंधे के ऊपर तक जितना भी बाल है उसको शॉर्ट हेयर ही बोलेंगे, ठीक है। तो इन छोटी छोटी लड़कियों को काफ़ी, इनका बाल को काफ़ी छोटा छोटा कर दिया गया था। As I walked noiselessly in my soft moccasins, हमारी जो ऑथर है Zitkala-Sa, वो जब चल रही थी तो कोई भी टाइप का नॉइज़ नहीं हो रहा था। क्यों? क्योंकि वो आज कैसे शूज़ पहनी हुई थी, सॉफ्ट मॉकजीन्स पहनी हुई थी। मॉकजीन्स का होता है, आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ऐसे लेदर के बने हुए सॉफ्ट शूज़ होते हैं, ठीक है। जब आप ये पहन के चलेंगे तो कोई आवाज़ नहीं आएगा। तो हमारी ऑथर Zitkala-Sa यही पहन के चल रही थी, ठीक है। चूँकि आज इनका पहला दिन था तो इन, इनका आज के लिए यही जूता था। I felt like sinking to the floor for my blanket had been stripped from my shoulders. Author बोलती है कि इनको इतना शर्म आ रहा था, क्यों? क्योंकि इनके शोल्डर से जो ब्लैंकेट था, जो वो चादर ओढ़ के आई हुई थी, वो हटा दिया गया था। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ऐसे अमेरिकन लोग ब्लैंकेट ओढ़ के रहते थे, तो ये ब्लैंकेट हटा गया था तो मानो आ, इनको काफ़ी शर्म आ रहा था सबके सामने ऐसे रहना, ठीक है, बिना ब्लैंकेट के रहना। तो ये शर्म के मारे मानो क्या कर रही थी, sinking to the floor, floor में मतलब अपना चेहरा छिपाने का कोशिश कर रही थी। I looked hard at the Indian girls who seemed not to care that they were even more immodestly dressed than I in their tightly fitting clothes. हमारी जो ऑथर है Zitkala-Sa, वो उन इंडियन गर्ल्स को यानी उन नेटिव अमेरिकन वो गर्ल्स को काफ़ी हार्ड तरीके से, काफ़ी मतलब ऐसे तरीके से देख रही थी, गुस्से से देख रही थी। क्यों? क्योंकि इन लड़कियों को तो और भी बुरे तरीके से ड्रेस किया गया था, काफ़ी टाइट फिटिंग कपड़े पहना दिए गए थे, ठीक है। देखिए हमारी ऑथर का तो सिर्फ ब्लैंकेट हटा दिया गया था ना, तो ही इनको इतना शर्म आ रहा था, लेकिन जो इन ये बाकी लड़कियां हैं इनको तो और भी इमोडेस्टली काफ़ी बुरे तरीके से कपड़े पहनाया गया था, काफ़ी टाइट फिटिंग कपड़े पहना दिए गए थे, जो कि ऑथर के नज़र में उस समय में एक इमोडेस्टली ड्रेस्ड माना जाता था, ठीक है। ये मतलब वाइट अमेरिकन्स पहनते थे, लेकिन जो नेटिव अमेरिकन्स थे इस टाइप के ड्रेसिंग को पसंद नहीं करते थे। काफ़ी टाइट फिटिंग जैसे कि जीन्स पैंट हो गया, ये सब पहनना वो पसंद नहीं करते थे उस समय में, ठीक है। तो ऑथर काफ़ी हार्ड मतलब ऐसे देख रहे थे कि अरे तुम लोग कुछ बोलते क्यों नहीं हो, तुम लोग कुछ रिवोल्ट क्यों नहीं करते हो, ठीक है, तुम लोग तो और भी बुरे तरीके से ड्रेसअप किए गए हो। तो ऑथर वो सोचती है। फिर आगे देखिए, while we march in the boys entered at an opposite door. तो वो सभी लोग एक हॉल में आते हैं, तो एक दरवाजे से लड़कियां एंटर करती है और दूसरे दरवाजे से लड़के एंटर करते हैं। I watched for the three young braves who came in our party. हमारी जो ऑथर है Zitkala-Sa, वो तीन यंग ब्रेव्स बहादुर लड़के को देखती है, ठीक है, जो कि इसी खाना खाने मतलब नाश्ता करने के लिए आए हुए थे। यहाँ पे इन तीनों लड़कों को ब्रेव्स क्यों कहा गया है, क्योंकि देखिए I spied them in the rear ranks looking as uncomfortable as I felt. Author जो है चुपके चुपके देख रही थी उन लड़कों को, वो लड़के रियर रैंक्स मतलब लाइन में काफ़ी पीछे खड़े थे और वो भी मेरी ही तरह अनकंफर्टेबल फील कर रहे थे। मतलब ये लड़के तो, तो चलो ऐसे तो थे जो अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं, लेकिन ये जो लड़कियां हैं इंडियन गर्ल्स, इनको तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है, इनको कैसे भी ड्रेसअप कर दिए कर दिया जाए, इनको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है। इसलिए ऑथर जो है वो इन तीन लड़कों को यंग ब्रेव्स कहती है। चलो ये लोग थोड़ा तो फील कर रहे हैं, ठीक है। फिर आगे देखिए, a small bell was tapped, तब एक छोटा सा घंटी बजता है और सभी जो प्यूपल्स यानी सभी जो स्टूडेंट्स थे वो लोग टेबल के नीचे से चेयर निकाल लेते हैं। और supposing this act meant they were to be seated, I pulled out mine and at once slipped into it from one side. तो ऑथर ने अज्यूम कर लिया कि जब चेयर निकाल रहे हैं मतलब चेयर पर बैठना है, तो ऑथर ने भी क्या किया, अपना चेयर निकाला और चेयर में एक साइड से बैठ गई। लेकिन जैसे ही but when I turn my head I saw that I was the only one seated. जैसे ही ऑथर ने सिर उठा के देखा तो पता चला कि सिर्फ ऑथर ही बैठी है, बाकी सब बच्चे तो अभी खड़े ही है, ठीक है। मतलब ये घंटी बजने का इंडिकेशन ये था कि आपको सिर्फ चेयर निकालना है, बैठना नहीं है उस पर, ठीक है। All the rest at our table remained standing, सभी बच्चे खड़े ही थे। Just as I began to rise, जैसे ही हमारी ऑथर अब उस टेबल से चेयर से उठने वाली थी, काफ़ी शर्माती हुई, ठीक है, around to see how chairs were to be used, वो देख रही थी कि चेयर को कैसे यूज़ करना है। तभी क्या होता है कि एक सेकंड बेल बजता है और तभी सेकंड बेल बजते ही all were seated at last, सभी बैठ जाते हैं, ठीक है। मतलब पहले सभी खड़े थे तो हमारी ऑथर बैठ गई, जब हमारी ऑथर उठी तो सभी बैठ गए, ऐसा हो गया, ठीक है। तो ऑथर को भी फिर I had to crawl back into my chair again, फिर से वो धीरे से चेयर पे बैठ गई। I heard a man's voice at one end of the hall and looked around to see him. Author सुनती है एक आदमी का वॉइस, ठीक है, हॉल के किसी कॉर्नर से। ऑथर अपना सिर उठा के देखने की कोशिश करती है कि कौन बोल रहा है, ठीक है। लेकिन बाकी जो दूसरे बच्चे थे वो अपना सिर झुका के hung their head over their plates, सिर झुका के बैठे हुए थे और सिर्फ प्लेट को देखे जा रहे थे। तो इस लाइन से हमें ये पता चलता है कि इन बच्चों को कितना डरा के रखा गया था, ठीक है। इनको मतलब काफ़ी ज़्यादा डोमिनेट किया जा रहा था, इनको सिर उठा के देखने का भी देखना भी अलाउ नहीं था। लेकिन चूंकि हमारी ऑथर का यहाँ पे फर्स्ट डे था, इनको मालूम नहीं था यहाँ का तौर तरीका, तो वो सिर उठा के देख रही थी कि कौन बोल रहा है, ठीक है। तो जैसे ही ऑथर देख रही थी at a long chain of tables, लंबा जो टेबल का लाइन था उस टेबल में देखी जा रही थी सिर उठा के, I caught the eyes of a pale face woman upon me. Author देखती है कि वही पेल फेस वुमेन मतलब एक गोरी औरत औरत जो थी वही उनका नज़र Bama पे ही मतलब सॉरी Zitkala-Sa पे ही अटका हुआ था। मतलब ये पेल फेस वुमेन हमारी ऑथर को ही देखे जा रही थी, ठीक है। तो जैसे ही देखा कि जैसे ही हमारी ऑथर ने देखा कि ये अंग्रे, अंग्रेज़ औरत इन्हें ही देखी जा रही है, उन्होंने तुरंत अपना आँख को नीचे कर लिया, ठीक है। Wondering why I was so keenly watched by the strange woman, और ऑथर ये सोच में पड़ गई कि ये स्ट्रेंज वुमेन यानी ये जो पेल फेस वुमेन है ये इन्हें इतना ध्यान से क्यों देख रही है।
तभी वो मैन सीज्ड यानी स्टॉप्ड हिज मटरिंग्स, उसने कुछ बोलना बंद कर दिया। तभी तीसरा बेल बजता है। Every one picked up his knife and fork and began eating. सभी लोग छुरी और फॉर्क निकालते हैं और खाना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। लेकिन हमारी लेकिन हमारी ऑथर जो है वो खाना नहीं बल्कि रोना स्टार्ट कर देती है। क्यों? क्योंकि for this time, for by this time I was afraid to venture anything more. इतना तक ऑथर काफ़ी ज़्यादा मतलब परेशान हो गई थी, काफ़ी ज़्यादा डर गई थी कि वो मतलब अपना हिम्मत खो देती है और वहाँ पर रोना स्टार्ट कर देती है, क्योंकि पहला दिन था, थी तो छोटी बच्ची, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा डर गई और उन्होंने रोना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। चलिए, तो अभी तक तो ये खाने का एक्सपीरियंस रहा ब्रेकफास्ट का। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑथर को कैसा फील होता है ये सब याद रखिएगा। तो वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज फील करती है, उनको पता नहीं कैसे बिहेव करना है, आउट ऑफ प्लेस वहाँ पे वो फील कर रही होती है, किसी अलग जगह पे आ गई है वो, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा एम्बेरस्ड फील करती है जब बाकी लोग बैठते हैं ये खड़ी हो जाती है, जब बाकी लोग खड़े रहते हैं ये बैठ जाती है, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा डरी हुई भी फील करती है जब इनका आँख, इनका जो नज़र है वो उस पेल फेस वुमेन का नज़र से टकराता है, तो काफ़ी ज़्यादा ये डर भी जाती है, ठीक है। चलिए, बट बाय दिस, ऐसे करके खाने का कार्यक्रम खत्म हो गया। अब आगे देखिए क्या होता है उस दिन। ये जो ईटिंग बाय फार्मूला जो था, ये जो ब्रेकफास्ट था, it was not the hardest trial in the in that first day. उस पहले दिन में सिर्फ ये खाने वाला ही इंसिडेंट सबसे बुरा चीज़ नहीं था, सबसे बुरा ट्रायल नहीं था। यहाँ पे देखिए खाने को भी, ये जो खाने का सिस्टम था एक फार्मूला से कम नहीं था कि पहले चेयर खींचो फिर टेबल, फिर बेल बजेगा, टेबल पे बैठो फिर बेल बजेगा, तो छुरी और फॉर्क उठाओ तब खाओ, ठीक है। तो इतना कौन सिस्टम फॉलो करता है खाने में, ठीक है। तो इसी को बोला गया ये ईटिंग बाय फार्मूला ये सबसे बुरा एक्सपीरियंस नहीं था उनका, was not the hardest trial. इस खाने को एक्सपीरियंस को ट्रायल कहा गया है, ट्रायल यानी टेस्ट कहा गया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑथर को खाना तो दिया जा रहा है लेकिन खाने इसके साथ साथ इनडायरेक्टली उनको टेस्ट भी किया जा रहा है। बीइंग वॉच, ऑथर यहाँ पे फील करती है कि उन पर नज़र रखा जा रहा है, उनको जज किया जा रहा है, इसलिए उनको उन्होंने इस खाने का इंसिडेंट को क्या कहा है, ट्रायल कहा है, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। तो बोलते हैं कि ये खाने वाला कार्यक्रम जो था ये सबसे हार्डेस्ट ट्रायल नहीं था उस दिन, कुछ और भी हुआ जो इससे भी बुरा हुआ। क्या हुआ देखिए, लेट इन द मॉर्निंग, सुबह देर में क्या हुआ कि माय फ्रेंड, इनकी एक फ्रेंड भी बन गई थी जिनका नाम था जुडविन, ठीक है, उन्होंने इसे एक काफ़ी बुरा वार्निंग दिया। जुडविन को इंग्लिश के कुछ शब्द आते थे और उन्होंने, जुडविन ने चुपके से सुन लिया था इस पेल फेस वुमन को बात करते हुए। ये पेल फेस वुमन बात कर रही थी कि वो इनके जो लंबे लंबे और जो भारी भारी बाल है वो काटने वाली है। आप काले अमेरिकन का जो बाल देखेंगे काफ़ी घने होते हैं, मतलब और काफ़ी अजीब तरीके के होते हैं, चिपके चिपके होते हैं, तो इस टाइप के बाल वो काटने वाली थी, ठीक है।
तो ये काफ़ी बुरा चीज़ हमारी ऑथर ने सुना उस दिन। अब क्या होता है देखिए, इन लोग नेटिव अमेरिकन का बिलीफ कैसा है। Our mothers had taught us that only unskilled warriors who are captured had their hair singled by the enemy. उनकी माँ ने सिखाया है, हमारी ऑथर की माँ ने सिखाया है कि वही वॉरियर्स जो काफ़ी अनस्किल्ड होते हैं, बेवकूफ़ वॉरियर्स जो होते हैं, जिनको एनिमी कैप्चर कर लेती है, सिर्फ उन्हीं के बाल सिंगल्ड किए जाते हैं, काफ़ी छोटे छोटे किए जाते हैं, ठीक है। मतलब सिंगल्ड हेयर क्या है, ये एक साइन है वीकनेस का और डिफीट का इन द नरेटर्स कल्चर, समझे। नेटिव अमेरिकन के कल्चर में छोटे छोटे बाल रखना एक कायरता और हार की निशानी को माना जाता है, समझे। Among our people short hair was worn by mourners and singled hair by cowards. हमारी नरेटर के कल्चर में ये माना जाता है कि जो शॉर्ट हेयर है उसको सिर्फ मॉर्नर्स, मतलब जब कोई मर जाता है तब बाल छोटे छोटे करवा लेते हैं, ठीक है। और जो सिंगल्ड हेयर है, सिंगल्ड हेयर और शॉर्ट हेयर समझ रहे हैं ना आप, अभी थोड़ी देर पहले बताए थे, जो सिंगल्ड हेयर है वो कावर्ड्स, जो डरपोक है, वो लोग सिंगल्ड हेयर रखते हैं, समझे। तो एक टाइप का बिलीफ है नरेटर्स के कल्चर में, समझे। We discussed our fate some moments. तो हमारी ऑथर और उनकी फ्रेंड जुडविन, इन्होंने कुछ क्षण तक, कुछ टाइम तक यही चीज़ डिस्कस किया कि आगे आगे क्या होने वाला है, ठीक है। और जब जुडविन ने कहा कि we have to submit because they are strong, हमें तो मानना ही पड़ेगा क्योंकि वो लोग स्ट्रांग हैं, वो पेल फेस वुमेन जो है हमसे काफ़ी स्ट्रांग हैं, तो हमें इनके सामने घुटने टेकने ही पड़ेंगे, हमें सबमिट होना पड़ेगा। तो ये बात सुनते ही हमारी ऑथर ने रिबेल कर दिया कि नहीं, हम सबमिट नहीं होंगे, ठीक है। No I will not submit, I will struggle first, I answered. Zitkala-Sa बोलती है कि नहीं, मैं सबमिट नहीं करूँगी, मैं पहले स्ट्रगल करूँगी, ठीक है, पहले फाइट तो करूँगी, उसके बाद जीत हार देखा जाएगा, ठीक है। तो इससे हमें समझ में आ रहा है कि हमारी जो ऑथर है Zitkala-Sa, वो काफ़ी ज़्यादा बोल्ड थी। बोल्डनेस को क्या बोलते हैं हम लोग, ऑडेसिटी भी बोल सकते हैं, ये वर्ड याद रखिएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। ऑडेसिटी, ऑडेशियस थी, ठीक है, रिजोल्यूट यानी डिटरमाइंड थी, गट्सी थी, ठीक है, ये सब वर्ड्स याद रखेंगे आप। इस चैप्टर का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स है वो सब आप अपने वेबसाइट पर डाल दिए, आप वहाँ पर जाकर प्रिपेयर कर लेंगे। अभी आप इसको समझिए और जो जो हम चीज़ बोल रहे हैं ये सब चीज़, ये सब चीज़ आपको क्वेश्चन आंसर में मिलेगा, ठीक है, उसके हम यहाँ पर लिख के रखे हैं ताकि जब आप क्वेश्चन आंसर प्रिपेयर करें तो आपको वो थोड़ा ईजी लगे। आगे देखिए, I watched my chance and when no one noticed I disappeared. तो लाइन लगा के सभी लड़कियों का बाल काटा जा रहा था, तो जैसे ही Zitkala-Sa का चांस आया और जब इनको कोई नोटिस नहीं कर रहा था तो चुपके से ये Zitkala-Sa वहाँ से निकल गई। निकल के कहाँ भागी देखिए, I crept up the stairs as quietly as I could in my squeaking shoes. वो हमारी जो ऑथर है वो सीढ़ियों को चढ़ रही थी जितना शांति से हो सके उतना शांति से, ठीक है, इन माई स्क्वीकिंग शूज़। अब ये आवाज़ करने वाले जूते इनको, इनके पास कहाँ से आ गया? अभी तो हमने देखा था कि ये मॉकजीन्स पहनी हुई थी, ठीक है, जो कि साउंड नहीं करता है। अभी यहाँ पे लिखा हुआ है वो ऐसे जूते पहनी हुई हैं जो स्क्वीकिंग आवाज़ कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे उसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है कि my moccasins had been exchange for shoes, इनसे इनका मॉकजीन्स ले गया, ले लिया गया था और इनको शूज़ पहना दिया गया था, ठीक है। इसलिए जब वो चल रही थी तो आवाज़ कर रहा था वो, तो इस आवाज़ को दबाते हुए जितना शांति से हो सके वो सीढ़ियों को चढ़ रही थी, ठीक है। फिर आगे क्या होता है कि along the hall I pass without knowing where, whither मतलब वेयर, ठीक है, आई वॉज गोइंग। हॉल से गुजरते हुए वो जा रही थी, उनको पता नहीं था वो कहाँ जा रही है। फिर उनको एक दरवाज़ा खुला हुआ मिलता है, वो वहाँ पर टर्न लेती है और वो एक बड़े से रूम में आ जाती है जहाँ पे तीन वाइट बेड्स थे। अब ये वाइट बेड्स क्यों थे, क्या वो हॉस्पिटल था क्या? नहीं, हम आपको पहले ही बता चुके हैं ये स्कूल कौन सा है, तो कलाइल इंडियन स्कूल है कि नहीं। यहाँ पे काले लोगों को वाइट अमेरिकन का कल्चर सिखाया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बेडशीट है ना, इसको भी वाइट रखा गया था ताकि ये लोग इसमें वाइट कल्चर में ईजिली ढल पाए, ठीक है। जो तकिया होता था, तकिया का कवर हो गया, ये सब वाइट रखा जाता था, समझे। जो ड्रेस हो गया, ये इसको भी वाइट, हर चीज़ वाइट कल्चर इनको सिखाया जा रहा था, ठीक है। इसलिए यहाँ पे वाइट बेड्स लिखा हुआ है, बात अगर समझ रहे। फिर आगे देखिए, the windows were covered with dark green curtains. Windows में डार्क ग्रीन कलर के कर्टेन्स लगे हुए थे, जिससे कि रूम काफ़ी अंधकार सा लग रहा था, ठीक है। और थैंकफुल कि वहाँ पे कोई भी नहीं था, तो हमारी जो ऑथर है उन्होंने अपने कदम को कहाँ तक ले गई, वो उस रूम के कॉर्नर तक गई, ठीक है। और वो कॉर्नर मतलब दरवाजे से जितना दूर हो सके उतना दूर वो जाके छिपी। On my hands and knees I crawled under the bed. आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, हाथों के बल और घुटनों के बल वो इस बेड के अंदर चली गई, ठीक है। And huddled myself in the dark corner, और अपने आप को छिपा ली डार्क कॉर्नर में। From my hiding place I peered out, वो छिप के ही झाँक रही थी। Shuddering with fear whenever I heard footsteps nearby, जैसे ही उनको कदमों का आवाज़ सुनाई पड़ता था तो ये डर के मारे काँप उठती थी। Though in the hall loud voices were calling my name and I knew that even Judwin was searching for me. सभी लोग इनको बुला रही थी, जुडविन भी इनको खोज रही थी कि कहाँ गई है, ठीक है। लेकिन इन्होंने अपना मुंह नहीं खोला आंसर देने के लिए। फिर तभी कदमों, जो स्टेप्स का, कदमों का आवाज़ तेज़ हो जाता है और वॉइसेस एक्साइटेड हो जाते हैं, सभी लोग इस रूम में आ जाते हैं, ठीक है। साउंड नियरर एंड नियरर, मतलब वो लोग काफ़ी करीब आ रहे थे। Women and girls enter the room, सभी लोग रूम में एंटर करते हैं। हमारी ऑथर इतना ज़्यादा नर्वस हो जाती है कि वो अपना सांसों को भी रोक लेती है क्योंकि सांस का आवाज़ ना हो जाए, ठीक है।
और watch them open closet doors, वो देखती है कि सब लोग, मतलब वो जो महिलाएं आई थी वो लोग क्लोजेट डोर्स खोलती है, फिर वो लोग झांकती है लार्ज ट्रंक्स में, ढूंढ रही है इनको, ठीक है। समवन फिर किस क्या होता है कि अचानक से कोई कर्टन्स हटा देता है और उस रूम में थोड़ा सा लाइट आ जाता है, ठीक है। और लाइट आने से क्या होता है कि देखिए एक इंसान क्या करता है, किसी पता नहीं किस कारण से नीचे झुकता है और झुक के बेड के नीचे देख लेता है, ठीक है। और वो कारण क्या था उन्हें नहीं पता। I remember being dragged out, और फिर ऑथर को इतना याद है कि इनको घसीट के बाहर निकाला गया। Though I resisted by kicking and scratching wildly, author भी काफ़ी ज़्यादा रेसिस्ट की, लात हाथ पैर सब मार रही थी, स्क्रैच कर रही थी, लेकिन in spite of myself I was carried down stairs and tied fast in a chair. इतना रिवोल्ट करने के बावजूद भी इनको नीचे ले गया गया, ले जाया गया और फिर इनको एक चेयर से बांध दिया गया, ठीक है, बिठा के। I cried aloud shaking my head all the while until I felt the cold blades of the scissors against my neck and heard them gnaw off one of my thick braids. देखिए ऑथर काफ़ी ज़्यादा चीखी चिल्लाई, अपना, अपना सिर को हिलाई जा रही थी, ठीक है, पूरे जब तक उनका बाल काटा गया वो पूरा अपना सिर को हिला रही थी ताकि वो लोग बाल ना काट पाए। लेकिन तभी इन इतना रेसिस्ट करने के बावजूद भी इनको फील होता है अपने गर्दन पे आ, कैंची का ठंडा ठंडा ब्लेड्स का सेंसेशन फील होता है, ठीक है। और इनको आवाज़ भी आ जाता है तब कि वो कैंची जब चलता है खचाक कटने का आवाज़ आ जाता है इनको, ठीक है। और इनका जो एक ब्रेड्स जो मतलब चोटी था उनको एक मोटा सा चोटी काट दिया जाता है। अब काटना शुरू हो गया तो पूरा बाली अब इनको सिंगल कर दिया गया, ठीक है। Then I lost my spirit. ये इंसिडेंट होने का बाद जैसे ही कैंची चला हमारी ऑथर ने अपना स्पिरिट यानी आत्मा खो दिया, ठीक है। इनको एक सेंस ऑफ डिफीट फील हुआ क्योंकि इनके कल्चर में सिंगल हेयर किसका होता है, कावर्ड्स का ही होता है। जो लोग हार जाते हैं उनको ही एनिमी कैप्चर करके उनका बाल को छोटे कर देते हैं, ठीक है। Since the day I was taken from my mother I had suffered extreme dignities. Author यहाँ पे रिकॉल करती है कि जिस जिस दिन से मुझे मेरी माँ से दूर किया गया था उस दिन से इन्हें काफ़ी ज़्यादा इनडिग्निटी का सामना करना पड़ा, एक्सट्रीम इनडिग्निटी, ठीक है। काफ़ी गलत तरीके से इनको ट्रीट किया गया है। पीपल स्टेयर्ड एट मी, लोगों ने उन्हें घूरा है। घूरा है बोलने का मतलब है इंटेंस स्क्रूटनी से वो गुजरी है, ठीक है। इनको बात बात पर जज किया गया है। I had been tossed about in the air like a wooden puppet. एक वुडन पपेट की तरह इनको हवा में उछाला गया है। हवा में उछाला गया बोलने का मतलब है ट्रीटेड रफली, इनको काफ़ी बुरी तरीके से ट्रीट किया गया, जिस जैसे मन वैसे ट्रीट किया गया, ठीक है। और अब my long hair was shingled like a coward's, अब मेरा बाल भी काट दिया गया एक कायर की तरह, ठीक है।
In my anguish I mourned for my mother, ये माँ माँ करके चिल्लाती रही, ठीक है, लेकिन कोई नहीं आया इन्हें कंफर्ट करने के लिए, इनको संतावना समझाने बुझाने के लिए, ठीक है। Not a soul reasoned quietly with me, ठीक है, कोई एक इंसान नहीं आया जो मेरे साथ बैठ के बात करे, मुझे समझाए कि मेरा बाल क्यों काटा गया, ठीक है, जैसे मेरी माँ समझाया करती थी, ठीक है, कोई नहीं आया। For now I was only one of my only of one of many little animals driven by a herder. क्यों? क्योंकि अब मैं सिर्फ एक उस एनिमल्स की तरह थी जिसको जिसे एक हर्डर चराता है, ठीक है, मैं एक इंसान नहीं रही हूँ, मैं एक सिर्फ एनिमल बन चुकी हूँ, ठीक है। चलिए इसी के साथ ये जो स्टोरी था वो एंड होता है। यहाँ पे जो टोन है हमारी ऑथर का, इस टोन के ऊपर क्वेश्चन बनता है कि इस स्टैंजा में टोन कैसा रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा सैड और डिसमल फील कर रही है, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। और यहाँ पे, अ, इस स्टोरी के ऊपर एक डायरी राइटिंग का भी क्वेश्चन बनता है। आपसे बोलेंगे कि अब मान लीजिए ये तो Zitkala-Sa का पहला दिन का एक्सपीरियंस था ना, लेकिन इसके बाद ऐसा तो नहीं था कि Zitkala-Sa मर गई, वो जिंदा ही रही, काफ़ी ज़्यादा पढ़ी लिखी और काफ़ी ग्रो भी की, ठीक है, काफ़ी नाम भी की। तो बोला जा रहा है कि अब मान लीजिए Zitkala-Sa बड़ी हो गई है, ठीक है, एग्जाम में आपको बोलेंगे कि मान लीजिए Zitkala-Sa अब ग्रोन अप हो गई है और आज वो अपने चाइल्डहुड डेज को रिकॉल करती है और सोचती है कि अगर वो उस दिन जिस दिन उनका बाल काटा गया, अगर वो उस दिन थोड़ा और दूसरे तरीके से रिवोल्ट करती, कुछ और दूसरा तरकीब अपनाती, तो हो सकता था इनका बाल नहीं काटा जाता, ठीक है। तो वो क्या-क्या तरकीब अपना सकती थी, इसके बारे में सोचने एक डायरी एंट्री लिखिए, ठीक है, ऐसे करके क्वेश्चन बनता है। तो ये क्वेश्चन हम डाल दिया अपने वेबसाइट पे, आप उसको रीड कीजिएगा, आपको कुछ आइडिया मिलेगा, ठीक है। फिर आपके मन में भी कोई आइडिया है तो उस हिसाब से आप इसका आंसर फ्रेम कीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ ये पहला एंड हो गया। अब स्टार्ट करते हैं दूसरा। अब आइए दूसरे स्टोरी को स्टार्ट करते हैं, We Too Are Human Beings by Bama, ठीक है। ये क्या है, एक एक्सर्प्ट है, कहाँ से, उनके ऑटोबायोग्राफी से, जिसका नाम है करुक्कू, ठीक है। चलिए, आ, इसमें ऑथर बोलती है कि जब वो थर्ड क्लास में पढ़ रही थी, ठीक है, तब तक उन्होंने I hadn't yet heard people speaking openly of untouchability. इस स्टोरी का मेन थीम है अनटचेबिलिटी, ठीक है। इसके बारे में बारे में उन्होंने कभी लोगों को बात करते हुए नहीं सुना था, ठीक है। लेकिन but I had already seen, उन्होंने पहले ही देख लिया था, फील कर लिया था, एक्सपीरियंस कर लिया था और ह्यूमिलिएट भी हो चुकी थी इस अनटचेबिलिटी के कारण बाय what it is, ठीक है। भले ही उन्होंने लोगों को ओपनली बात करते हुए नहीं सुना था छुआछूत के बारे में, लेकिन वो काफ़ी अच्छे तरीके से इसको जानती थी, ठीक है। चलिए, I was walking home from school one day. एक दिन क्या हो रहा था कि वो uh, घर से, सॉरी स्कूल से घर आ रही थी, ठीक है। An old bag hanging from my shoulder, अपने कंधे पे स्कूल बैग ली हुई थी। It was actually possible to walk the distance in ten minutes. जितना दूरी था होम से लेके स्कूल तक, ये दूरी को दस मिनट में कवर किया जा सकता था, लेकिन ऑथर इसको थर्टी मिनट्स लेती थी इस डिस्टेंस को कवर करने के लिए, कम से कम थर्टी मिनट्स, ठीक है, उससे ज़्यादा ही होता था। It would take me from आधे घंटा से लेके एक घंटा तक का वो समय लेती थी स्कूल से घर लौटने के लिए, ठीक है। To dawdle along, dawdle along का मतलब होता है वॉक स्लोली एंड एमलेसली। आप ऐसे ही भटक रहे, आपको पता नहीं कहाँ जाना है नहीं जाना है, एकदम ऐसे चल रहे हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं डॉडलिंग करना। इस वर्ड को याद रखेंगे, ठीक है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। तो वो आधा घंटा से एक घंटा का समय लेती थी स्कूल से घर आने के लिए, और घर आते वक्त वो क्या देखती थी, watching all the fun and games that were going on, all the entertaining novelties and oddities, is तो नहीं इन होगा, in the streets, the shops and the bazaar. वो स्कूल से घर आते वक्त जितने भी फन और गेम्स हो सकते थे जो चल रहे थे वो सबको देखती थी, जितने भी इंटरटेनिंग नोवेल्टीज़ मतलब जो नए नए एक्टिविटीज़ थे उसको देखती थी, ऑडिटीज़, ऑडिटीज़ मतलब जो स्ट्रेंज या फिर अनयूजुअल एक्टिविटी होते हैं स्ट्रीट्स में उसको देखती थी, शॉप्स को देखती थी, बाजार को देखती थी। तो यही सब देखने का चक्कर में वो दस मिनट के रास्ते को आधा घंटा से एक घंटा का समय लेके कवर करती थी। समझे यहाँ तक? चलिए, तो अब स्पेसिफिकली बताया गया कि वो क्या क्या चीज़ देखती थी, ये आपको याद रखना है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। सबसे पहला हो गया वो परफॉर्मिंग मॉन्की, ठीक है, बंदर का नाच देखती थी। फिर एक स्नेक चार्मर, एक सपेरा अपने सांप को कैसे डिस्प्ले करता था, एक बॉक्स में रखा हुआ था, टाइम टाइम पे वो उसको निकाल के दिखाता था, वो देखती थी। वो देखती थी कि एक साइकिलिस्ट था जो तीन दिन से लगातार अपने साइकिल को चलाए जा रहा है, पैडल किए जा रहा है, ठीक है, वो कभी रुका नहीं है। As hard as he could from break of day, break of day मतलब सुबह से लेके वो साइकिलिंग किए जा रहा है। और वो देखती है कि उसके शर्ट पे रुपी के नोट्स पिन किए गए हैं, ठीक है, लोग उसके शर्ट पे पैसे लगा देते थे ताकि उसको थोड़ा इंकरेजमेंट मिल पाए, और पैसे का लालच में और भी ज़्यादा पेडलिंग किए जा रहा था, तो वो वो ये चीज़ देखती थी। इसके अलावा स्पिनिंग व्हील्स जो चरखा है वो देखती थी। फिर एक टेम्पल दिखती थी, मरियाटा टेम्पल, ठीक है। फिर देखती थी कि इस टेम्पल में एक बड़ा सा बेल झूल रहा है, उसको देखती थी। Pongal offerings being cooked in front of the temple, Pongal जैसे कि नॉर्थ इंडिया में हम लोग मकर संक्रांति मनाते हैं, वैसे साउथ इंडिया में पोंगल मनाया जाता है, ठीक है। तो मंदिर के सामने जो प्रसाद बन रहा होता है वो उसको देखती थी। फिर dried fish stall by the statue of Gandhi, Gandhi ji के स्टैचू के बगल में एक सूखा हुआ मछली का स्टॉल लगता था, वो देखती थी। मिठाई का स्टॉल देखती थी। वो स्टॉल जो भजे हुए स्नैक्स बेचते थे, वो पकौड़े हो गया, वो सब देखती थी वो, ठीक है। और भी अलग तरीके के शॉप्स वो देखती थी जो अगल बगल में लगे हुए थे, ठीक है।
इसके अलावा वो देखती थी कि कैसे वो स्ट्रीट लाइट जो है ना, वो कैसे अपना कलर ब्लू से वायलेट तक चेंज हो रहा है, वो ये देखती थी, ठीक है। फिर द नरीकुवर नरीकुरावन हंटर जिप्सी, नरीकुरावन एक मतलब नोमैटिक ट्राइब है तमिलनाडु का। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, हो सकता है कि आपने अपने शहर में भी देखा हो, ये लोग टेंट लगा के कुछ ताबीज़ वगैरह बेचते बेचते रहते हैं, है कि नहीं। तो ये लोग अपने वाइल्ड लेम अपने पिंजरे में वाइल्ड लेम्यूर रखे हुए होते हैं, ठीक है। लेम्यूर आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। फिर सेलिंग नीडल्स, ये लोग, ये जो हंटर जिप्सी लोग होते हैं, ये लोग सुई बेचते हैं, क्ले बीड्स, वो मोती हो गया, इंस्ट्रूमेंट बेचते हैं कान को साफ़ करने के लिए, तो ये सब चीज़ वो लोग बेच रहे होते हैं। तो ऑथर हमारी ये भी देखती है। ओ I could go on and on, और वो बता सकती है, और वो ये लिस्ट बहुत ही लंबा जाएगा अगर वो बताने लगे तो, ठीक है। Each thing would pull me to a standstill and not allow me to go, और ये हर एक चीज़ ऑथर को रोक लेता था और उनको घर जाने से रोकता था। इसलिए वो दस मिनट के जर्नी को कितने देर में कवर करती थी, तीस से लेके एक घंटा तक, सिक्सटी मिनट्स तक, इतना टाइम ला के वो कवर करती थी, ठीक है। इतना ही नहीं, और रुकिए और सुनिए वो क्या क्या चीज़ देखती थी। एट टाइम्स वो ऑब्जर्व करती थी कि people from various political party वो आते थे, एक स्टेज लगाते थे और हैरेंगस, हैरेंग का मतलब होता है to speak in forceful and angry way, जैसे पॉलिटिशियन लोग भाषण देते हैं काफ़ी गुस्से में, जोश में, ठीक है, तो उस तरीके से वो भाषण देते थे अपने माइक के जरिए, ठीक है। आ, ये वर्ड याद रखिएगा, हैरेंग, इसका, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। Then there might be a street play, कभी कभी रास्ते में कोई प्ले लग गया, स्ट्रीट मतलब तमाशा हो गया, फिर कोई पपेट शो हो गया, या फिर no magic no miracle stunt performance हो गया, ठीक है। स्टंट में तो ना कोई मैजिक होता है ना कोई मिरेकल होता है, तो ये सब चीज़ वो देखने लग जाती थी। All this would happen from time to time, समय समय पर होता था, but almost certainly there would be some entertainment or other going on, कुछ ना कुछ तो होता ही रहेगा जो मुझे घर जाने में देरी कर देता था, ठीक है। इवन अदरवाइज अगर ये सब चीज़ नहीं हुआ तो और क्या होता था देखने को, देखिए। There were the coffee clubs, coffee club हुआ करते थे बाज़ार में। वो देखते थे कि कैसे उस कॉफ़ी क्लब में एक वेटर होता था और हर एक वेटर कैसे कॉफ़ी को ठंडा करता था। एक टम्बलर से दूसरे टम्बलर में जब वो कॉफ़ी डालते थे काफ़ी अलग अलग तरीके से घुमा फिरा के, तो उससे कॉफ़ी ठंडा होता था, ठीक है। तो वो ये देखती थी। या फिर वो ये भी देखती थी कि the way some people sat in front of the shops chopping up onion, वो देखती थी कि कैसे कुछ लोग दुकान के सामने प्याज काट रहे हैं, होटल वाले लोग, ठीक है, और अपने आँखों को दूसरी तरफ मोड़ के रखे हुए, क्योंकि प्याज काटेंगे तो क्या निकलेगा, आंसू निकलेगा, तो उससे बचने के लिए वो आ, अपने चेहरे को दूसरे साइड मोड़ते थे। या फिर वो इन सब के अलावा क्या देखती थी, the almond tree growing there and its fruit which was occasionally blown down by the wind, बादाम का पेड़ देखती थी और कैसे जब हवा चलता था तो वो बादाम का जो बादाम है पेड़ से टूट के नीचे गिरते थे, वो देखती थी वो, ठीक है। तो ये सभी जो नज़ारे हैं, सभी जो साइट्स हैं, वो ऑथर के पैर को तेथर मतलब बांध के मानो रखती हो, जकड़ के रखती हो और उनको घर जाने से रोक रही हो, ठीक है। इसलिए वो दस मिनट के जर्नी को आधे घंटे में कवर करती थी, ठीक है।
और इसके अलावा और भी चीज़ वो देखती थी। देखिए सीज़न के अकॉर्डिंग अलग अलग टाइप के फल फूल देखती थी, जैसे कि mango, cucumber, sugar cane, sweet potato, palm shoots, gram, palm syrup, palm fruit, guavas, jackfruit. Every day I would see people selling sweet and savoury fried snacks, payasam, halwa, boiled tamarind seeds and iced lollies. वो ये सब चीज़ भी देखती थी। ये फूल के नाम हो गए, ये मैन मेड जो, जो आइटम है वो उनका नाम है, ठीक है। तो इतना चीज़ आपको याद नहीं रखना, याद नहीं रखना है, आपको सिर्फ समझ के छोड़ देना है, ठीक है। ऊपर में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था, बंदर का नाच, सपेरा, ठीक है, लाइट का बारे में जिक्र, ये सब चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। फिर ये पॉलिटिकल पार्टीज़ वाला, हैरंग वाला बात, ये आपको याद रखना है। आगे देखिए, तो gazing at all these one day I came to my street, my bag slung over my shoulder. तो यही सब नज़ारे देखते हुए एक दिन क्या होता है, अब स्टोरी, मेन स्टोरी यहाँ से शुरू होता है, ठीक है। यही सब नज़ारे देखते हुए ऑथर जो है वो अपने स्कूल से घर जा रही थी। वो एक रास्ते में आती है और उनके कंधों पे अभी भी एक बैग लटका हुआ है, ठीक है। वो देखती है कि at the opposite corner though a threshing floor had been set up and the landlord was the proceeding seated on a piece of sacking spread over the stone ledge. वो देखती है कि कोने में एक थ्रेसिंग फ्लोर सेटअप किया गया है। थ्रेसिंग फ्लोर मतलब आ, आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इसको पीट पीट के इसमें से अनाज निकाला जाता है, ठीक है। जो ग्रेन है उसको क्या बोलते हैं, स्ट्रॉ, स्ट्रॉ से मतलब पुआल या फिर भूसा जो भी बोल लीजिए, उसको उससे अलग किया जाता है, ठीक है। तो वो देखती है कि वहाँ पे थ्रेसिंग फ्लोर सेटअप किया गया है। थ्रेसिंग फ्लोर आप मशीन से भी कर सकते हैं, हाथों से भी कर सकते हैं, या फिर कैटल जानवरों के हेल्प से बैल चलवा दीजिए उस पर, तो उससे भी जो ग्रेन है वो स्टैक से दूर हो जाता है, ठीक है। तो यही चीज़ वहाँ पे हो रहा था और जो लैंडलॉर्ड था वो ये उस काम को देख रहा था, ठीक है। लैंड लैंडलॉर्ड जो था वो एक बोरे सैकिंग बोरा पे बैठा हुआ था और वो बोरा जो था वो एक स्टोन लेज पे स्प्रेड किया गया था। एक पत्थर का कुछ स्ट्रक्चर होगा, उस पर बोरा बिछा दिया गया था और उस पर ये लैंडलॉर्ड बैठ के ये पूरा काम जो है देख रहा था कि कैसे थ्रेसिंग किया जा रहा है। समझे यहाँ तक? Our people were hard at work, ठीक है। Our people मतलब वो लोग जो हमारी ऑथर के कम्युनिटी या फिर कास्ट को बिलोंग करती है, ठीक है। तो वो ऑथर बोलते हैं कि हमारे लोग काफ़ी मेहनती होते हैं काम करने में, ड्राइविंग कैटल इन पेयर्स, ठीक है, जोड़े जोड़े में कैटल्स को ड्राइव करते हैं वो लोग, राउंड एंड राउंड गोल गोल घुमा रहे होते हैं, to to tread out the grain from the straw, ठीक है। और जब वो बैल को गोल गोल घुमाया जाता है तो क्या होता है कि उस पुआल से, भूसे से ग्रेन अनाज अलग हो जाता है, ठीक है। एनिमल्स को मुंह में मजल लगा दिया जाता था, आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ताकि ये लोग पुआल को खा ना ले, ठीक है। I stood for a while there watching the fun. तो जो Bama है वो कुछ देर खड़ी होकर यही सब चीज़ देख रही थी और उनको काफ़ी मज़ा आ रहा था ये सब चीज़ देख के। तभी क्या होता है कि just then an elder of our street जिस स्ट्रीट में, जिस स्ट्रीट में हमारी ऑथर Bama रहती थी उसी स्ट्रीट के एक बुजुर्ग आदमी थे, ठीक है। वो देखते हैं कि वही बुजुर्ग आदमी came along the direction of the bazaar, बाजार से वो बुजुर्ग आदमी आ रहा होता है। The manner in which he was walking along made me want to double up. और जिस तरीके से ये बुजुर्ग आदमी चलता हुआ आ रहा था ना, काफ़ी झुक के चल रहा था, वैसे ही ऑथर को देख के मन कर गया कि ये भी डबल अप करे। डबल अप का मतलब होता है कॉपी करना। ये Bama का भी मन किया कि चलो हम भी इनकी तरह नाटक करके चलते हैं, ठीक है, इनको इतना एक्साइटिंग लगा। I wanted to shriek with laughter at the sight of such a big man carrying a small packet in that fashion. Author का मन किया कि वो चीख चीख के हंसे यहाँ पे, क्योंकि वो देख रही थी कि इतना बड़ा आदमी और इतना छोटा पैकेट को इस तरीके से कैरी कर रहा है, ठीक है, आप इस पिक्चर में देख सकते हैं इतना इस तरीके से कैरी कर रहा है, इतना झुक गया है इसको कैरी करने में, ये देख के इनको काफ़ी फनी लग रहा था। लेकिन असली बात क्या था अभी हमें पता चलेगा। देखिए ऑथर गेस करती है कि इस पैकेट में क्या होगा, कुछ वड़ाई होगा, नहीं तो ग्रीन बनाना भज्जी होगा, ठीक है, इन पैकेट में। क्यों? क्योंकि इस पैकेट का जो रैपर था पेपर का था और उस पेपर में तेल के दाग लगे हुए थे, ठीक है, तो इसलिए ऑथर एज्यूम करती है कि इस पैकेट में क्या है, वड़ाई है, नहीं तो केला का भज्जी है, ठीक है, कच्चा केला का। फिर आगे देखिए, ही केम अलोंग, वो बुजुर्ग आदमी आता है, एल्डरमैन, ठीक है, holding out the packet by its string. वो देखती है कि ये इस पैकेट को ये मैन छू नहीं रहा है, इस पैकेट को स्ट्रिंग धागे के जरिए पकड़ा हुआ है, ठीक है, विदाउट टचिंग इट, बिना छुए। I stood there thinking to myself, author सोच रही है, ठीक है, कि if he holds like that, अगर ये इंसान ऐसे ही पक, ऐसे ही पकड़ पकड़ा रहे तो कहीं ये पैकेज नीचे टूट के गिर ना जाए और बदाई कहीं गिर ना जाए, क्योंकि सारा खेल तो यही इसी पॉइंट का है, ठीक है। अगर ये पॉइंट टूट गया तो ये नीचे गिर के अनपैक हो जाएगा और बड़ा ही ख़राब हो जाएगा, ऑथर ये सोच रही होती है, ठीक है। द एल्डर, जो बुजुर्ग आदमी था, वो went straight up to the landlord, वो सीधे लैंडलॉर्ड के पास गया, बोर्ड लो, नीचे झुका, ठीक है, extended the packet towards him, और पैकेट को आगे कर दिया लैंडलॉर्ड की तरफ, ठीक है। Cupping the hand that held the string with his other hand, cupping मतलब हाथ को कप के शेप में कर लेना, आप इस पिक्चर पे देख सकते हैं, ठीक है, वो एक हाथ से दूसरे हाथ का कोहनी को ऐसा पकड़ लिया, ठीक है, रिस्पेक्ट देने के लिए, और धागे से लैंडलॉर्ड को दे देता है वो packet. The landlord open the parcel and began to eat the vadais. Parcel खोल के वडाइस खाना स्टार्ट कर देता है लैंडलॉर्ड, ठीक है। तो यहाँ से समझ में आ रहा है लैंडलॉर्ड का फीचर क्या है। लैंडलॉर्ड जो है बोल सकते हैं वो क्या है, कॉन्डिसेंडिंग है। कॉन्डिसेंडिंग का मतलब क्या होता है, शोइंग सुपीरियर मैनर। वो इस तरीके से बिहेव कर रहा है कि ये सुपीरियर है और ये एल्डर मैन इन्फीरियर है, ठीक है, ये ऊंचा है ये नीचा है, इस तरीके से बिहेव कर रहा है। बोल सकते हैं लैंडलॉर्ड जो है वो डिसडेनफुल भी है। डिसडेनफुल का मतलब होता है ऐसा इंसान जिसके अंदर कोई रिस्पेक्ट नहीं हो, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट है, स्नॉबिश है, ये सब सिनोनिम्स है, ठीक है, याद रखिएगा ये सब। और काफ़ी ज़्यादा डोमिनेटिंग, डोमिनेट करने वाला इंसान भी है ये लैंडलॉर्ड, बॉसी है, ठीक है, ये सब फीचर्स है लैंडलॉर्ड का।
तो after I watched all these at last I went home. Author ये सब देख के अपने घर चली जाती है। उनके घर में उनका एक बड़ा भैया आए हुए थे, ठीक है। I told him the story in all its comic detail. Author जितना फनी तरीके हो सके उतना फनी तरीके से ये सारा स्टोरी अपने भैया को बताती है। I fell about with laughter. Author हंसते हंसते गिर पड़ी, ठीक है, at the memory of a young sorry of a big man and a and an elder at that making such a game out of carrying the parcel. वो हंसते हंसते गिर पड़ी जब उन्हें याद ये बात याद आया कि कैसे इतना बड़ा आदमी और इतना बुजुर्ग आदमी एक पार्सल को कैरी करने के लिए इतना झमेल झंझट कर रहा था, ठीक है। तो ये सोच के ऑथर हंसते हंसते गिर पड़ी। लेकिन अन्ना जो उनके बड़े भैया थे, एल्डर ब्रदर, उनको अन्ना यहाँ पे बोला गया है, उनको ये सब सुन के फनी नहीं लगा, ठीक है। Anna told me that the man wasn't being funny when he carried the package like that. Anna समझाते हैं हमारी ऑथर Bama को कि ये जो एल्डर आदमी इस तरीके से पैकेट कैरी कर रहा था ये कोई फनी चीज़ नहीं है, ठीक है। वो समझाते हैं कि everybody believe that they were upper caste, कि हर कोई यहाँ पे ये मानता है कि ये लोग अपर कास्ट के हैं, ठीक है, और ये अपर कास्ट वाले लोग हमें टच नहीं कर सकते हैं, और अगर ये लोग हमें टच करेंगे तो ये लोग क्या हो जाएंगे, पॉल्यूट हो जाएंगे। That's why he had to carry the package by it string. यही कारण है कि वो एल्डर मैन उस पैकेट को धागे से कैरी करके लाया था, फूड को टच नहीं किया वो, ठीक है। तो जब ऑथर इस बात को सुनती है तो ऑथर का अब हंसने का मन नहीं करता, उनको काफ़ी बुरा फील होता है, वो काफ़ी सैड हो जाती है, ठीक है। वो सोचती है कि कैसे ये लोग ये बिलीव कर सकते हैं कि अगर हम इस पैकेज को टच कर देंगे तो ये फूड उनका ख़राब हो जाएगा, ठीक है। ये लोग कैसे सोच सकते हैं। यहाँ तक कि ये जो वड़ाई है इसको पहले बनाना लीफ में पैक किया गया है, उसके बाद पेपर में पैक किया गया है, तब दिया गया है। हम तो डायरेक्ट फूड को भी टच नहीं कर रहे, ठीक है, तो फूड हमारे टच करने से कैसे ख़राब हो सकता है। ऑथर इतना ज़्यादा प्रोवोक्ड फील करती है और एंग्री फील करती है, काफ़ी एक्साइटेड हो जाती है वो, कि उनका मन करता है कि अभी जाके उस बेकार से वड़ाई को टच कर दे और उसको पॉल्यूट कर दे, ठीक है। वो सोचती है कि क्यों हम जाए और उठा के लाए इन इन लोगों के लिए खाना, ठीक है, हम इनके लिए काम ही क्यों करें। हमारे स्ट्रीट का इतना इम्पोर्टेंट एल्डर, इतना बुजुर्ग आदमी, ठीक है, इतना मीकली मतलब डरपोक वाले तरीके से दुकान में जाता है नाश्ता लाने के लिए, वो भी स्नैक्स लाने के लिए, ठीक है, और इतना रेस्पेक्ट के साथ नीचे झुक के सिकुड़ के उस लैंडलॉर्ड को देता है, ठीक है। वो लैंडलॉर्ड जो सिर्फ वहाँ पे बैठ के अपने मुंह में उस खाने को स्टफ यानी ठूस लेता है, ठीक है। The thought of it infuriated me, ये सब सोच के काफ़ी गुस्सा आ जाता है Bama को, ठीक है, हमारी ऑथर को। वो सोचती है कि how was it that this fellows thought of so much of themselves. यह इंसान जो है, ये लोग जो है अपने आप को इतना महान कैसे समझ रहे हैं, ठीक है, बस इन्होंने बस चार पैसे कमा लिए हैं इसलिए, सिर्फ इन्होंने चार पैसे कमा लिए, इसका मतलब ये कि ये लोग सारे ह्यूमन फीलिंग्स को भूल गए हैं, ठीक है। But we too are human beings, हम भी तो इंसान हैं, हम कोई जानवर नहीं है, ठीक है, कि हमारे टच करने से ये खाना ख़राब हो जाएगा।
Our people should never run this petty errands for this fellow. वो कंक्लूड करती है कि our people should never run this petty errands for this fellow. वो बोलते हैं कि हमारे लोगों को, हमारे कास्ट वाले लोगों को, इन लोगों के लिए ये छोटे मोटे एरांड्स, एरांड्स मतलब छोटे मोटे काम हो गए जिसके लिए आप कुछ पे ना किया जाए, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको कोई घर में बोले कि जाओ दुकान से नमक या फिर तेल लेके आओ, तो आप थोड़ी पैसा लेंगे कि नमक लाने का इतना चार्ज हुआ, अपने घर वालों से तो पैसा नहीं लेंगे, ठीक है। ऐसे काम को इरांड्स बोलते हैं। तो ये सब काम करना बंद कर देना चाहिए हमारे लोगों को। हमारे लोगों को सिर्फ उनके पास जाना चाहिए जो काम करने के लिए जा रहे हैं, फील्ड में काम करना है तो उतना ही काम करेंगे, अपना तनख्वाह लेंगे और वापस आ जाएंगे, कुछ एक्स्ट्रा इनके लिए इनका पर्सनल काम करके नहीं देंगे, ऐसा Bama बोलती है, ठीक है, सोचती है। अब Bama जो है वो अपने बड़े भैया के बारे में कुछ बताती है, अन्ना के बारे में, ठीक है। बोलती है कि मेरे भैया एक यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे होते हैं और वो छुट्टियाँ बिताने के लिए कुछ दिन के लिए हमारे घर आए हुए थे, ठीक है, घर में आए हुए थे। तो वो क्या करते थे कि अक्सर जो पड़ोस के एक विलेज गांव है वहाँ पे एक लाइब्रेरी होता था, वो वहाँ पे जाते थे बुक्स को बोरो करने के लिए, ठीक है। तो एक दिन क्या हुआ, वो लाइब्रेरी से अपने घर आ रहे थे, walking along the banks of the irrigation tank, irrigation tank canal से के बगल में वॉक करते हुए आ रहे थे घर, ठीक है। तभी क्या होता है कि लैंडलॉर्ड के कुछ आदमी में से एक आदमी आता है उनके साथ में, ठीक है, उनके पीछे पीछे आता है, ठीक है। वो सो, वो आदमी सोच रहा होता है कि ये जो हम हमारे भैया है अन्ना, वो कुछ अलग तरीके के दिख रहे थे, अनफेमिलियर, जाने पहचाने से नहीं लग रहे थे, ठीक है। इसलिए वो लैंडलॉर्ड का जो आदमी था वो उनसे पूछता है कि who are you आपा, व्हाट्स your name, कि तुम कौन हो और नाम क्या है। Anna told his name, Anna ने अपना नाम बता दिया। इमीडिएटली वो जो दूसरा इंसान था वो पूछता है कि थाम्बी, मतलब wait, on which street do you live, तुम कौन से रास्ते में रहते हो, ठीक है। तो यहाँ पे पॉइंट ये था कि अगर उस इंसान को स्ट्रीट पता चल जाता तो उसको कास्ट भी वो पता लगा लेता कि ये इंसान किस कास्ट का है, ठीक है। तो Anna told me all these things, तो ये सभी बातें जो है वो अन्ना हमारे ऑथर Bama को बताते हैं और वो बताते ऐड करते हैं कि because we are born into this community, क्योंकि हम इस कम्युनिटी में बॉर्न हुए हैं, तमिल दलित कम्युनिटी, ठीक है, we are never given any honour और डिग्निटी और रेस्पेक्ट, हमें ना कोई ऑनर मिलेगा, ना डिग्निटी मिलेगा, ना रेस्पेक्ट मिलेगा, ठीक है। We are stripped of all that, हमसे ये सब छीन लिया गया है। बट लेकिन हमें एक रास्ता है हमारे पास जिससे हम ऑनर डिग्निटी रेस्पेक्ट ले सकते हैं। वो रास्ता ये है कि अगर हम स्टडी करें और प्रोग्रेस कर जाए तो हम लोग ये पूरा इंडिग्निटी जो असम्मान है उसको हटा देंगे, ठीक है। इसलिए जो अन्ना है वो हमारी ऑथर Bama को एडवाइस करते हैं कि ध्यान से पढ़ो, जितना हो सके उतना सीखो, ठीक है। If you are always ahead in your lessons, अगर तुम अपने लेसन्स में हमेशा आगे रहोगी, ठीक है, सबसे ज़्यादा पढ़ी रहोगी तो लोग तुम्हारे पास आएंगे अपने मकसद, मतलब मतलब से आएंगे, ठीक है। अटैच देमसेल्फ टू यू, लेकिन वो लोग तुम्हारे साथ जुड़ेंगे, तो इसलिए मेहनत करो और सीखो। तो ये जो वर्ड्स है अन्नान जो Bama को बोलते हैं, ये वर्ड्स अन्नान मतलब Bama पे काफ़ी डीप इंप्रेशन क्रिएट करते हैं। इससे Bama काफ़ी डीपली प्रेरित हो जाती है। एंड आई स्टडीड हार्ड, और उस दिन के बाद से Bama जो है काफ़ी मेहनत से पढ़ना स्टार्ट करती है, जितना जी जान है वो लगा के। In a frenzy almost, frenzy मतलब पागलपन की तरह वो पढ़ना स्टार्ट कर देती है, ठीक है। तो as Annan had urged I stood first in my class, जैसा मेरे भैया ने कहा था मैं क्लास में first I, and because of that many people became my friends. और उनका बात सही भी हुआ, जो असम्मान से गुजरना पड़ रहा था वो असम्मान हटाए। स्टडी में एक्सेल करने के बाद क्या होता है कि कई सारे लोग इनके दोस्त बन जाते हैं। अब यहाँ पे कास्ट वाला झंझट खत्म हो जाता है, ठीक है। चलिए इसी के साथ ये स्टोरी एंड हो जाता है। यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनता है, आपसे एग्जाम में बोलेंगे कि मान लीजिए जो पहले स्टोरी के राइटर थे Zitkala-Sa और जो दूसरे स्टोरी के राइटर है Bama, ये दोनों एक दिन मिलते हैं, ठीक है, और डिस्कस करते हैं कि कौन कितना वो मतलब इंडिग्निटी सफ़र किया है, वो सब चीज़ सफ़र करता है। तो दोनों को दोनों के बीच में बोलेंगे कि डायलॉग लिखिए, तो ये ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। ये क्वेश्चन हम दे दिए हैं वेबसाइट पे, वहाँ से आप प्रिपेयर कर लेंगे, ठीक है। और भी वैरायटी का क्वेश्चन बनेगा, आप देख लीजिएगा वेबसाइट में, वहाँ पे आपको क्लियर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये video पसंद आया होगा। पसंद आया तो तीन काम कीजिएगा, आ, video को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन, डाउट या फिर आपको ये video कैसा लगा वो सब चीज़ बताना है तो आप कमेंट करके भी बताइए। आ, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है जब आप कमेंट करते हैं तो, ठीक है। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और video में, तब तक के लिए bye bye and take care.